एमपी के आदिवासियों के मन में मोदी, क्योंकि पाँच लाख आदिवासी महिलाओं का सपना हुआ साकार। रुपए 500 करोड़ की आर्थिक मदद से फैलाया अपना कारोबार। 20 वर्षों में विकास अपार, फिर इस बार भाजपा सरकार। संकल्प लेने के लिए सात शून्य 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 दो तीन शून्य दो तीन शून्य पर मिस्ड कॉल करें।
अब बेबाक बात, जो हाल तुम्हारा है वो हाल हमारा है। ये हाल असल में madhyapradesh के दोनों प्रमुख राजनीतिक दलों बीजेपी और कांग्रेस का है। शिवराज फिनिक्स की संज्ञा देकर खुद कुर्सी न छोड़ने का संकेत दे रहे हैं। kamalnath मेरे साथ धोखा हुआ था, इस बार जनता साथ देगी, इस आस में है। लेकिन भरे मंच पर प्रधानमंत्री narendra modi भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदत्त शर्मा की जिस तरह से पीठ ठोक कर गए हैं, वो कुछ अलग ही संकेत दे रहा है। ये संकेत भाजपा संगठन के लिए है कि बीजेपी का संगठन बहुत ठीक तरीके से काम कर रहा है या मोदी की उम्मीदों पर madhyapradesh भाजपा का संगठन खरा उतरा है। हो भी क्यों ना, बीजेपी खुद एक बड़ा संगठन है। वीडी शर्मा हो या केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, दोनों संगठन के मास्टरपीस हैं। एक युवा मोर्चा की राजनीति से सक्रिय हुए, दूसरे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से। पहले बात नरेंद्र सिंह की करें तो 2013 में प्रदेश अध्यक्ष रहकर अपने मैनेजमेंट के दम पर उन्होंने सरकार बनवाई। नरेंद्र सिंह संगठन के मास्टरपीस व्यक्ति हैं, कम बोलते हैं और ज़्यादा काम करते हैं। वहीं हाल के प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने एक एक बूथ का माइक्रो मैनेजमेंट अपने हाथों में ले रखा है। उनकी दिन रात की मेहनत कोई उसको नज़रअंदाज नहीं कर सकता, उस मेहनत का कोई सानी नहीं है। और वीडी शर्मा के बारे में, विष्णु शर्मा के बारे में मैं आपको बताऊँ कि अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से उन्होंने जो श्रम किया है, जो सीखा है, उसको वो बीजेपी में आकर अप्लाई कर रहे हैं। बेहद शांत स्वभाव के वीडी शर्मा को गुस्सा वैसे कम आता है, आता है तो खूब आता है, लेकिन चुनाव के दौरान वो एक एक कार्यकर्ता से खुद सीधे संपर्क में है। वैसे भी उनकी आदत है लोगों से मिलना जुलना, उनके बीच में बैठ के काम करना, ये उन्होंने अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में रह के सीखा है। और बीजेपी एक बड़ा मंच है जहां उस हर चीज़ को वो पुनः दोहरा रहे हैं। चुनाव आते ही कुछ गड़े मुर्दे अचानक जिंदा हो जाते हैं, वैसा ही इस बार नरेंद्र सिंह तोमर के साथ हो रहा है। नरेंद्र सिंह तोमर भावी मुख्यमंत्री के रूप में देखे जा रहे हैं और यही वजह है कि तमाम सारी ऐसी चीज़ें होंगी कि वे मुख्यमंत्री ना बन पाए, इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। खैर, ये बीजेपी का संगठन है जो अपने पद से कभी डगमगाता नहीं है, अपना लक्ष्य निर्धारित करता है और निकल पड़ता है। इस चुनाव में भी बीजेपी का संगठन ऐसा ही कर रहा है। इन सारी बातों से परे फिलहाल फोकस बीजेपी का सरकार बनाने पर है। पूरा संगठन लगा हुआ है कि कैसे भी बीजेपी को सत्ता में वापस लाया जाए। बीजेपी एकमात्र ऐसी पार्टी है जो हर क्षण चुनावी मोड में रहती है।
बात कांग्रेस की करें तो कांग्रेस के लिए भी राह आसान नहीं थी, लेकिन kamalnath ने जिस तरह का मैनेजमेंट किया, जिस तरह की जमावट उन्होंने की, उसके बाद ये मानना पड़ेगा कि उन्होंने मृतप्राय कांग्रेस में प्राण फूके। टिकट वितरण के बाद कार्यकर्ताओं की जो नाराजगी कांग्रेस में देखने को मिली, उसको हालांकि kamalnath नहीं संभाल पाए, जिसका नुकसान कांग्रेस को उठाना पड़ सकता है। पहले कांग्रेस तीन खेमों में बटी थी, kamalnath, दिग्विजय सिंह और ज्योतिरादित्य सिंधिया। शायद ये ताकत थी कांग्रेस की और इस ताकत की वजह से जब ताकत एक हुई तो 2018 में कांग्रेस सत्ता में आ गई। लेकिन दुर्भाग्य रहा कि तीनों खेमे आपस में सामंजस्य नहीं बैठा पाए और नतीजा ये हुआ कि दिग्विजय सिंह के कारण सिंधिया को सरकार से हटना पड़ा, उन्होंने सरकार गिरा दी और बीजेपी में शामिल हो गए। उसके बाद बीजेपी की सरकार madhyapradesh में बनी। अब फिर सत्ता में वापसी के लिए kamalnath ने अपनी पूरी ताकत झोंक रखी है। पूरी बिखरी हुई कांग्रेस को उन्होंने समेटा, लेकिन दिग्विजय और kamalnath की तकरार जब मीडिया की सुर्खियां बन जाती हैं तो अचानक कांग्रेस धड़ाम से नीचे आ जाती है। इन दोनों बड़े नेताओं को सफाइयां देनी पड़ती हैं। फिर दिग्विजय और kamalnath को सफाइयों के बाद कहना पड़ता है कि हम तो जय वीरू हैं, हमारी जोड़ी तो जय वीरू वाली जोड़ी है। लेकिन जनता चीज़ों को तोलती है, जनता निर्णायक भूमिका निभाती है, वही भगवान है इस लोकतंत्र की। खैर, अब एक एक मिनट गुजर रहा है, प्रत्याशियों की धड़कन बढ़ रही है, चर्चाओं में कहीं सीट उलझ रही हैं तो कहीं साफ निकल रही हैं। अब बस 17 नवंबर को जनता का दिन है और जनता का फैसला वोटिंग मशीन में कैद हो जाएगा। फिर एक लाइन याद आ रही है कि ये पब्लिक है, सब जानती है इसे किसके साथ कैसा सलूक करना चाहिए। अभी प्रत्याशियों के लिए एक एक मिनट बेशकीमती है, क्योंकि 15 नवंबर की शाम से चुनावी प्रचार पर रोक लग जाएगी, प्रचार थम जाएगा। ऐसे में सभी उम्मीदवार अपने प्रचार में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं। madhyapradesh में मुख्य मुकाबला सीधे सीधे कांग्रेस और बीजेपी के बीच में है और कोई कुछ भी कहे, मुझे लगता है कि इस बार के चुनाव का मुकाबला बेहद कांटे का है। जैसा 2018 में था वैसा ही चुनाव मुझे फिर नजर आ रहा है। पाँच साल बाद भी हम उसी जमीन पर खड़े हुए हैं। हालांकि कुछ विधानसभा सीटों पर सपा, बसपा और निर्दलीय चुनावी मैदान में आप भी ताकत लगा रही है। कई जगह पे ये बेहतर स्थिति में है, कहीं बेहतर नहीं है तो ये बीजेपी और कांग्रेस का खेल बिगाड़ने के लिए पर्याप्त तौर पर बेहतर मानी जा सकती हैं। भारतीय जनता पार्टी केंद्र और राज्य की जन कल्याणकारी योजनाओं को आगे लेकर जा रही है। राजनीतिक विश्लेषक लाडली बहना योजना को भाजपा का मास्टर स्ट्रोक मान रहे हैं। इतना ही नहीं, अयोध्या में बने राम मंदिर की चर्चा एमपी के चुनाव में जोर शोर से हो रही है। वहीं कांग्रेस पार्टी महंगाई, बेरोजगारी और भ्रष्टाचार जैसे मुद्दों को जोर शोर से उठा रही है। 50% कमीशन कांग्रेस ने एक नया जुमला दिया, उसके बाद और कांग्रेस का ये मानना है कि लोग उससे जुड़ रहे हैं और हर व्यक्ति कमीशन से परेशान है। इसके साथ ही कांग्रेस ने अपने वचन पत्र में किसानों की कर्जमाफी, नारी सम्मान सहित कई लुभावने वादे किए हैं। कांग्रेस पार्टी ने अपने आंतरिक सर्वे के आधार पर टिकट बांटे तो वहीं भाजपा ने कई बड़े नेताओं, जिनमें कई केंद्रीय मंत्री समेत राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय जैसे लोग शामिल थे, जो टिकट बंटवाते थे, उनको चुनाव मैदान में उतार दिया। सारे लोग देखने वाले हैरान थे, जो राजनीतिक विश्लेषण करते थे वो चौंक गए कि बीजेपी में हो क्या रहा है। जब भाजपा की टिकट की घोषणा हुई तब माना जा रहा था कि बीजेपी ने प्रदेश में अपनी खिसकती जमीन और कमजोर स्थिति को देखते हुए इन बड़े नेताओं को विधानसभा चुनाव में उतार दिया है। पर जैसे जैसे चुनाव करीब आता गया, भाजपा की तरफ से केंद्रीय नेतृत्व ने कमान संभाली और बीजेपी को मजबूत स्थिति में ला दिया। प्रधानमंत्री narendra modi, गृह मंत्री अमित शाह और भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने madhyapradesh में ताबड़तोड़ दौरे कर पूरे चुनाव को पलट के रख दिया। एक झटके में कांग्रेस की बिखरी हुई नजर आने लगी तो वहीं भाजपा के कार्यकर्ताओं में जोश दिखाई देने लगा। कांग्रेस के अंदर कुर्ता फाड़ राजनीति हो रही है तो वहीं भाजपा के बड़े नेता एकजुट होकर लोगों के बीच पहुंच रहे हैं। चलते चलते नजर डालते हैं उस शख्स पर जिसकी रणनीति ने भाजपा को दोबारा सरकार बनाने के कगार पर लाके खड़ा कर दिया है। बात वीडी शर्मा की है, जिसकी कार्यशैली से खुद प्रधानमंत्री narendra modi भी खासा प्रभावित हुए और भरी सभा में शाबाशी के तौर पर उनकी पीठ थपथपा दी और पीठ भी कुछ इस अंदाज में थपथपाई कि अपने एक लाडले बच्चे को कोई पिता जब पीठ पे थपथपाता है और पीठ ठोकता है वो अलग ही नजर आ जाता है। तो मुझे लगता है कि वीडी शर्मा के जीवन का भी एक बड़ा हिस्सा और किस्सा है। इस वीडियो को अगर आप देखें तो वीडी शर्मा को भरोसा था अपनी रणनीति पर, अपने नेतृत्व कौशल पर, अपने बड़े नेताओं पर। अगर आज madhyapradesh विधानसभा चुनाव में बीजेपी जीत अर्जित करती है, अगर कहीं जीत अर्जित करती हुई दिखाई दे रही है, कहीं टक्कर में आ पाई है, तो उसमें बहुत बड़ा श्रेय वीडी शर्मा को भी जाता है, जिन्होंने खुद प्रदेश में अनेकों रोड शो की और सभाएं की, संगठन के लिए रणनीति बनाई, केंद्रीय नेतृत्व के भरोसेमंद बने रहे और जनता में ये संदेश ले जाने में सफल हुए कि madhyapradesh का विकास अगर कोई कर सकता है तो केवल डबल इंजन की भाजपा सरकार ही कर सकती है। भारतीय जनता पार्टी ने अपने कई विधायकों के टिकट काटे, लोगों को लगा कि बीजेपी में बड़ी गुटबाजी उभर कर सामने आएगी, बागी नेताओं की लाइन लग जाएगी, पर ये वीडी शर्मा ही थे जिन्होंने अपनी कार्यशैली से भाजपा के हर नेता को एकजुट करके एक साथ रखा। यही वजह थी कि हाल ही में नीमच जिले के दौरे पर आए प्रधानमंत्री narendra modi ने भरी सभा में भाजपा के बड़े नेताओं के बीच वीडी शर्मा की पीठ थपथपाकर उन्हें बधाई दी। हालांकि इसके बाद वीडी शर्मा की मुश्किलें बढ़ गई हैं। जिस वक्त वीडी शर्मा की पीठ थपथपा रहे थे मोदी, चारों तरफ से वीडी शर्मा के समर्थन में नारे लग रहे थे। ये नज़ारा बता रहा था कि प्रधानमंत्री मोदी और केंद्रीय नेतृत्व को सबसे ज़्यादा भरोसा अब madhyapradesh में वीडी यानी विष्णुदत्त शर्मा पर ही है और सबसे अधिक प्रभावित भी वीडी शर्मा ने ही बीजेपी के केंद्रीय नेतृत्व को किया है। खुले मंच पर प्रधानमंत्री मोदी का वीडी शर्मा की पीठ थपथपाना सिर्फ एक तस्वीर नहीं है, बल्कि संकेत है कि जल्दी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा को बड़ी जिम्मेदारी मिलने वाली है।
फिलहाल इतना ही, आप देखते रहिए दखल न्यूज़।
एमपी के गरीब के मन में मोदी, क्योंकि पूरी हुई पक्की छत की आस, 44 लाख गरीबों को मिला आवास। 20 वर्षों में विकास अपार, फिर इस बार भाजपा सरकार। संकल्प लेने के लिए सात शून्य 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 दो तीन शून्य दो तीन शून्य पर मिस्ड कॉल करें।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।